तो दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको भारत के वाइसराय के बारे में बताऊँगा दोस्तो जैसा कि आपको यादी होगा कि पिछली वीडियो में मैंने आपको बंगाल के गवर्नर और गवर्नर जनरल के बारे में बताये था मैंने आपको उनके नाम बताये थे, उनके कारे बताये थे, क्योंकि उनसे प्रशन बनते हैं आज मैं आपको बताऊंगा कि कौन-कौन से वाइसराय भारत में आये थे और उनके कौन-कौन से कारे बहुत फेमस हैं जिससे की प्रशन आते हैं अब दोस्तों यूँ तो भारत में कुल 20 वाइसराय आये थे, लेकिन मैं सर्फ वो वाइसराय आपको बताऊंगा जिनसे प्रश्ण बनते हैं, यानि कि तकरीबन 12 वाइसराय के बारे में मैं आपको बताऊंगा, तो आपको एक एक करके उनका नाम लिखना है, उनका टाइम प 1857 की करांती से पहले कमपनी का राज चल रहा था, और जब ये करांती हुई, तो बिटिश सरकार ने सत्ता अपने हाथ में ले ली थी, और कमपनी को घर बेज दिया था, तो 1858 से वाइसराय बनना शुरू हुए थे, तो भारत की जो पहले वाइसराय थे, वो लौर कैनिंग इनका जो कारेकाल था वो 1856 से 62 तक चला, अब आप कहेंगे कि 1858 से वाइसराय बनना शुरू हुए थे, तो 1856 से इनका कारेकाल कैसे हो सकता है, तो देखो, 1857 की करांती से पहले, 1856 में इन्हें भारत का गवर्नर जनरल बनाया गया था, अब इसके बाद हो गई करांती और आगया ताच का राज, तो फिर क्या हुआ, फिर इन्हें 1858 वाइसराय बना दिया गवर्नर जनरल से, तो आप ये कह सकते हो कि भारत के आखरी गवर्नर जनरल जो थे, वो लौड कैनिंग थे, और पहले वाइसराय थे, वो भी लौड कैनिंग ही थे, तो ये इनके लिए प् सुनते हो धाराय जिसके अंदर होती है, जिसको भारतिये दंड सहीता भी कहा जाता है, वो इन्हें के टाइम पे तयार की गई थी, और आज तक हम इसका यूज कर रहे हैं, तो ये बहुत ही अच्छी तरीके से बनाई गई थी, ठीक है, तो IPC का निर्मान हुआ था, इसके इसके अलावा इश्वर्चंद विद्या सागर के चलते हुए आंदोलन के तहट विद्वा पुनर विवा अधीनियम 1856 ये भी इनी के राज में बनाया गया था, तो ये जो पूछ लिया जाता है कि ये जो आंदोलन हुआ था विद्या सागर जी का, इसमें जो अधीनियम म मदरास में और बंबई में, तीनों प्रिसिदेंशियों के अंदर, तो ये जो सारे पॉइंट्स हैं वो लॉड कैनिंग के लिए बनते हैं कि लॉड कैनिंग ने वाइसराय होते हुए क्या क्या किया था, तो आप इन्हें लिख सकते हो, इसके बाद जो दूसरे का नाम ले रहा हूँ, योगि बाकी सब तो आपको याद करने की जरूत नहीं हैं, तो लॉड मेयो आये थे 1869 में और बहतर तक रहे थे, इनके टाइम पे जो एक बड़ी बात हुई थी वो ये थी, कि उन्होंने भारत की जंगर्ना करवाई थी पहली बार 1862 के अंदर, जो भी आया, और इनके बारे में कहा जाता है कि इनका असेसिनेशन हो गया था, इनकी हत्या हो गई थी, कहा पर पोर्ट प्लेयर में हुई थी, अंदमा निकोबार में, कहा जाता है कि शेर अली अफरेदी नाम के एक कैदी ने इनको मार दिया था, क्योंकि ये कैदियों से मिलन इनको वो इसलिए क्योंकि 1876 से 78 के बीच में भारत में एक बहुत बड़ा अकाल आया था जिसको कि इनोंने निप्टाया था तो उस टाइम पे ये बड़े कुरूर हो गए थे और साथ ही दूसरा एंगलो अफगान युद्ध हुआ था वो भी इनी के रहते हुआ था और इनो गटनाओं की वज़े से इनका क्रूर रवया सामने आया था एवन भारत में और इंगलेंड में हर जगह इनको क्रूर कहा जाता था तो ये ज्यादातर लोगों को पसंद नहीं आते थे इनोंने आने वाले अकालों को ध्यान में रखते हुए अकाल आयो की स्थापना की थी जिसकी अध्यक्षिता रिचर्ड स्टेची ने की थी इसके अलावा इन्होंने एक बुरा काम ये किया था कि इन्होंने वर्नाकिलर प्रेस एक्ट 1878 लागो किया था इसमें ने करना ये था कि जो भी लेक लिके जा रहे हैं अंग्रेजों के खिलाव उसको रोकना है किसी भी तरीके का हतियार जो किसी भारतिये के घर में मिलता है अगर उसके पास लाइसेंस नहीं है तो वो गैर कानूनी है वो उसको रख नहीं सकता वो उसे बेच नहीं सकता अगर वो ऐसा करता है तो उस पर जर्माना लगेगा या फिर उसको जेल में डाल दिया जाएगा तो आत्मरक्षा के लिए रखे जाने वाले हथियारों के लिए भी यह कानून लेके आये थे इसके अलावा इन्होंने सिविल सेवा की जो नियूनतम आयू थी वो 21 से घटा कर 19 वर्ष कर दी थी क्योंकि वो नहीं चाते थे कि कोई भी भारती जो है वो सिविल सिवा के अंदर जाए तो इसका मतलब भारतियों के अफसर रोकने के लिए उन्होंने ऐसा किया था और आखिर में इन्हें ओवन मेरिडिम के उपादी से नमाजा गया था क्योंकि इनकी रूचे साहिते के अंदर थी तो कुल मिलाके इनके काम ऐसे थे कि लोग इने पसंद नहीं करते थे काफी क्रूर किसम के या आदमी थे तो इसका नाम आपको याद रखना है लौड लिटिन इसके बाद जो अगले वाइसराय आते हैं वो उतने ही अच्छे थे मतलब लौड लिटिन जितने बुरे थे उतने ही अच्छे लौड रिपिन थे लौड रिपिन आते हैं 1880 में और 1884 तक कारे करते हैं ये सबसे ज़ादा लोग पर ये वाइसराय है भारत की हिस्ट्री के अंदर क्यों? क्योंकि इन्होंने भारत का उधार किया है जो फ्लोरेंस नाइटेंगल है उन्होंने लौड रिपन को भारत का उधारक कहा था वो इसलिए क्योंकि इन्होंने बहुत अच्छे काम किये थे सबसे पहला काम तो इन्होंने ये किया था कि इन्होंने नगर पालिका की विवस्ता की थी, ग्राम पंचैत की विवस्ता की थी, सिंपल चब्दों में आप कह सकते हो, स्थानिय सुशाषन के ये जनक थे, 1881 में इन्होंने नियमित रूप से की जाने वाली जनगना भी की थी नियमित रूप से अलागि पहली जनगना किस ने करवाई थी लॉड मेयों ने करवाई थी कब 1872 मैं अभी बताया था मैंने आपको लेकिन इनोंने नियमित रूप से शुरू करवाई थी इसके अलावा मजदूरों की हालत सुधारनी के लिए इनोंने 1881 में कार खाना अ हंटर कर रहे थे और जो वर्नाकिलर एक्ट लगाया था लॉड लिटन ने उसको भी हटाया था इनोंने इनोंने ये कहा था कि समाचार पत्र तो बहुत जरूरी है इसलिए 1882 में इनोंने इस एक्ट को खतम कर दिया था तो एक बड़ा ही अच्छा कारे था लेकिन 1884 में इन जाय मुकदमा इंडियन पे चल रहा है चाहे बिटिश पे चल रहा है फैसला कौन लेता था बिटिश न्याय दीश लेते थे लेकिन इनोंने ये कहा कि न्याय विवस्ता के अंदर भारतिय न्याय दीशों को भी जगह मिलनी चाहिए बस इसका विरोज जो है इंगलेंड के इंदर शुरू हो गया और इनसे ले लिया गया इस्तीफा उस इस्तीफे को काला इस्तीफा कहा जाता है यो कि वो काफी सुधार करनी की कोशिश कर रहे थे लेकिन उन्हें करने नहीं दिया गया तो ऐसे में आप कह सकते हूँ कि लॉर्ड रिपन वस दा बैस्ट वाइसराय इन दोनों को आप लाइन से याद कर सकते हैं कि लॉर्ड लेटन जितने कुरूर थे उतने ही अच्छे थे लॉर्ड रिपन तो लेटन और रिपन साथ में आप याद कर सकते हूँ इसके बाद नमबर पे आते हैं लॉर्ड करजन जो कि 1899 से बने थे और 1905 तक बने थे अब सोनार बांगला आपको याद होगा ठीक है तो सबसे जादा ना पसंद किये जाने वाले वाइसराय बने थे उस टाइम पे ये कि उन्होंने बंगाल को तोड़ दिया था लेकिन इनके टाइम पे एक चीज और हुई थी जिसे सवाल पूछा जाता है कि 1904 में भारतिये विश विद्याल अधिनियम कब पारित हुआ था तो 1904 में किसके टाइम पे हुआ था तो लौड करजन के टाइम पे हुआ था ठीक है इसके बाद आते हैं लौड मिंटो सेकंड इनका नाम आपने सुना होगा 1905 से 1910 के भारत में रहे थे इनोंने फूट डालो और राज करो की जो नवाब थे और आगा खान थर्ड के नेतरत में मुसलिम लीग बनाए गई थी इनका काम ये था कि मुसल्मानों को अलग करना है तो कहीं न कहीं इनोंने मुसलिम और हिंदूों के बीच में यही से फूट डालना शुरू कर दिया था इसके अलावा 1907 में इनी के टाइम पे क मारले मिंटो सुधार मीनों ने किया था उस सुधार के तैद इनोंने ये कहा था कि मुसलिमों के लिए अलग से निर्वाचन की विवस्ता होगी पर तक निर्वाचन की विवस्ता होगी तो कहीं न कहीं लोगों को तोड़ने का काम कर रहे थे ये वाले वाइसराय तो लॉर जो की 1910 से 1916 तक रहे थे इनके बारे में कहा जाता है कि उन्होंने बहुत सारी गलतियां सोधारी थी जैसे की 1911 में इन्होंने बंगाल विवाजन रद कर दिया था आपको याद होगा 1905 में हुआ था लेकिन 1911 में इसको रद कर दिया गया था और बंगाल को जोड़ दिया गया था इसी के अलावा बिहार को अलग से राज्य भी बना दिया गया था बिहार यहीं से अलग हुआ था ठीक है और इन्होंने 1912 में दिल्ली को राज़ानी बनाया था भारत की और 1916 में बियचियू की स्थापना हुई थी यह किसके नेतरतु में हुई थी मदन मोहन मालविये के नेतरतु में लेकिन पूछा जाता है कि बियचियू की स्थापना के वक्त कौन थे वाईसराय तो आप लिखेंगे लॉर्ड हार्डिंग सेकंड तो इस तरीके से कुछे गलतियों को इन्होंने सुधार आ था तो यह हो जाते हैं चेवाईसराय इसके बास नमबर पे आते हैं चैमसफोर्ड नाम आपने सुना होगा चैमसफोर्ड सुधार का नाम सुना होगा आपने जो की 1916 से 1921 तक रहे थे इन्ही के टाइम पे 1916 में होम रूल आंदोलन उठा था तब गांदी जी भारत आ चुके थे और उनसे भी कहा गया था कि आप इस आंदोलन में आकर के जुड़ें लेकिन उस वक्त वो उस मूड में नहीं थे ठीक है इसके अलावा इन्ही के टाइम पे आया था रॉल अटेक्ट 1919 में जिसके तहट कई सारे लोगों गरफतार किया गया था ना कोई वकील होता था ना कोई दलील होती थी संदे के आदार पे जो बिटिश सरकार थी वो गरफतार करती थी लोगों को और इससे नाराज होकर शांती पूर्ण विरोत करने के लिए लोग जलियावाला बाग में जमा हुए और 1919 में ही जलियावाला बाग हत्याकांड हो गया ठीक है ये बहुत इंपॉर्टन चीज है पुछी जाती है और उसी 1919 में भारत के अंदर खिलाफत आंदोलन की भी शुरुआत हुई थी क्यों हुई थी? क्योंकि तुर्की के खलीफा को उनके पत्स से हटा दिया गया था इसलिए शौकत अली और मौमद अली दो भाईयों ने खिलाफत आंदोलन शुरू किया था और आगे चलके गांदी जी ने उसका नेतरत्व किया था इसके बाद 1926 में अससयोग आंदोलन की भी शुरुआत हुई थी इनी के टाइम पे तो इनके साथ पहुत सारे पॉइंट जुड़े हुए हैं तो सवाल इनसे भी काफी सारे बनते हैं आगे बाद आगे वाइसराय आते हैं लाड इर्विन जोकि 1926 में आते हैं और 1931 तक रहते हैं सबसे ज़्यादा सुना हुआ नाम आपका होगा क्योंकि इससे जुड़ा हुआ एक समझोता जिसको आप गांदी इर्विन समझोता कहते हूं अलाकि वो भी बताऊंगा मैं लेकिन इनके टाइम पे सबसे पहला काम ये हुआ था कि साइमन कमिशन भारत आया था कब फरवरी 1928 के अंदर इसी के तैथ 1928 में नेरू रिपोर्ट भी तैयार के गए थी क्योंकि साइमन कमिशन जब भारत आया था तो उस कमिशन में एक भी हिंदुस्तानी नहीं था और भारतियों को ऐसा लगता था कि आप भारतियों के लिए सुदार करना चाते हो समझान में तो भारतियों को तो शामिल करो, लेकिन उन्होंने कीया नहीं साइमन कमीशन में, इसी वज़े से ये नहरू रिपोर्ट तयार की भारतियोंने, क्योंकि उनको चैलेंज दिया गया था कि कि आप अपने लिए समझदान बना सकते हो, तो भारतियोंने ये चैलेंज उसके अंदर एक नहरू रिपोर्ट तयार की गई अगस 1928 तक ठीक है इसके अलावा 5 मार्च 1931 को गांधी इर्विन समझोता हुआ ये कब हुआ सविने अवग्या आंदोलन के चलते वे हुआ था और इसके चलते गांधी जी को गोल में सम्मिलन में आयोजित किया गया था इसका मतलब यहां पे इर्विन के टाइम पे दो गोल में सम्मिलन हुए अच्छा कौन से गोल में सम्मिलन में कॉंग्रेज गई थी 1931 वाले में गई थी तो ये लॉर्ड इर्विन वाला आपको याद रखना है मामला इसके बाद नमबर पे आते हैं लॉर्ड लिन लिथग जो की 1936 में बने और 1943 तक रहे इनके टाइम पे कई सारी चीजे एक साथ चल रहे थी जैसा कि आपको पता है कि सबसे पहले तो 1949 में दुट्य विश्वयूद शुरू हुआ था इसके अलावा 1949 में ही इन्हों ने ये कह दिया था अंग्रेजों ने कि भारतिये हमारे साथ है बगैर भारतियों से पूछे ये बात भारतियों को अच्छी लगी नहीं उन्होंने कहा कि आपने हमसे बिना पूछे कैसे बोल दिया और इसी के चलते कॉंग्रेज ने 1949 में पूरे मंत्री मंडल ने एक साथ त्याक पत्र दे दिया था तो ये पूछा जाता है कि कॉंग्रे सबसे बड़ा अंदोलन था क्योंकि भारतियों को पता था कि अंग्रेज कमजोर हो चुका है तो अब ऐसे में क्या करना है कि बस इसको यहां से भगाना है तो वो भागने की तयारी ही कर रहे थे इसके बाद आते हैं लौड वेवेल जो की 1943 में बने जो की 1947 तक रहे इनके ट जिन से भारत का समिदान बनना शुरू हुआ था या यू कहलो कि जो पहली बैठक थी वो 9 दिसंबर 1946 को हुई थी इसके अलावा 16 अगस्त 1946 को डारेक्ट एक्शन डे भी हुआ था जिसके अंदर बहुत सारे हिंदू का कतले आम हुआ था जैसा कि आपको पता है क्योंकि यह ने किया था डिवाइडन डूल का ही यह नतीजा था जो कि इतना बड़ा कांड हुआ था और 1946 में आखिर में मुंबई में 9 सैनेकों का विद्रो हुआ था तो आप यह कह सकते हो कि लॉर्ड वेवल के टाइम पे आखरी कुछे गतिविदिया हुई थी और इसके बाद एक न योजना जिसके तैत हो गए थे भारत के टुकडे और भारत को आजादी मिल गई थी जैसे ही भारत को आजादी मिली वैसे ही इने वापिस गवर्नर जनरल बना दिया गया वो इसलिए क्योंकि अंग्रेजों का राज खतम हो गया था तो वाइसराई की क्या जरुवत है आखरी गवर्नर जनरल बने भारत के आजाद भारत के पहले और आखरी वो थे सी राज गोपालाचारी जो की 1948 से 1950 तक रहे इसके बाद 26 जनवरी 1950 को सम्विधान लागू हुआ और फाइनली भारत में राष्ट्रपती का पद आ गया और गवर्नर जनरल का पद हमेशा के लि लात करना है और इसी के साथ अगर आपको एक क्वेरी आती है कोई दिक्कत आती है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं तो दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर बस इतना ही सियू नेक्स्ट वांगुश्यू